Hey what's up guys, welcome back to another video of Indian bike driving 3D। New update के बाद हम मिथ्स लेकर आए जो कि भाई एकदम खतरी मिथ रहने वाले हैं। फटाफट हम वीडियो को शुरू करते हैं और आज का हमारा पहला मिथ है, अगर आप बोट को भाई वॉइड में लेकर जाओगे तो बोट हवा में रहेगी। चलो यार वॉइड में लेकर जाते हैं हम बोट को। ये काफ़ी टाइम से हम लेकर जा रहे हैं, इसको वॉइड में लेकर जाएंगे और ये बोट जो है भाई हवा में रहने वाली है। भाई देखते हैं क्या होने वाला है। गाइस अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी सब्सक्राइब कर दो और प्लेलिस्ट में जाओ जल्दी यार वीडियो देखो। ये फाइनली हम वॉइड में आ गए हैं, लेकिन हमारी नाव तो यार ऐसे जैसे भाई हवा में उड़ रही हो और ये सच में भाई हवा में है। तो ये वाला मिथ गाइस हमारा कंफर्म होता है। चलते हैं हम अपने अगले मिथ की ओर। हमारा अगला मिथ है, अगर आप थार के बगल में बड़ा वाला जेट पैक देखोगे तो भाई मैजिक देखने को मिलेगा। चलो यार दोनों को बुलाते हैं भाई, थार हमने बुला ली है, इसके पास में बुलाएंगे भाई बड़ा वाला जेट पैक और भाई दोनों में बैठ जाएंगे। ये नई वाली थार है भाई, यहाँ पे कोई मैजिक होगा। चलो दोनों में एक साथ बैठ जाते हैं भैया, क्या मैजिक होगा। मुझे तो भाई बहुत ही ज़्यादा डर लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा खतरी जादू रहने वाला है यहाँ पे। चलो यार देखते भाई जेट पैक को थोड़ा करीब कर लेते हैं अपनी थार के, और ये भाई थार के हम एकदम करीब आ गए हैं। अब दोनों में एक साथ बैठने वाले हैं। बैठने के बाद हमें यहाँ पे जादू देखने को मिलेगा। चलो भाई बैठ जाते हैं। जैसे ही गाइस हम दोनों में बैठते हैं, बंदा कुछ अजीब हरकत करने लगता है और ये सच में कर रहा भाई। और जैसे ही हम अपने जेट पैक को ऊपर करेंगे, बंदे की टांग निकल गई बाहर और ये सच में जादू कर रहा है भाई। मिथ हमारा कंफर्म होता है। चलते हैं अगले मिथ की ओर। हमारा अगला मिथ है, new update में नाइट मोड करेंगे तो हमारे घर की लाइट जलने लगेंगी। चलो यार भाई नाइट मोड करते हैं, हमारे घर की लाइट जलने लगती है यार। चलो देखते हैं भाई, ये तो new update के बाद से काफ़ी तगड़ा मिथ रहने वाला है, क्योंकि अभी तक हमारे अपडेट के बाद घर के अंदर लाइट नहीं जलती थी। और ये मैं क्या देख रहा हूँ भाई, सामने जो लैंप रखे थे वो जल रहे हैं। चलो अंदर चल कर देखते हैं। यार ये तो सच में अमेजिंग जादू है भाई। ये देख रहे हैं हमारे घर के अंदर जो लैंप रखे हुए थे भाई, टेबल लैंप, वो जल रहे हैं हमारे नाइट मोड करने के बाद। ये भाई देखो, तो ये वाला भाई मिथ गाइस हमारा कंफर्म होता है। चलते हैं हम अपने अगले मिथ की ओर। हमारा अगला मिथ है भाई, डॉग के पास डॉग को स्पॉन करना भाई, आरपीजी और बैठने वाला बटन साथ दबाओ, जादू देखने को मिलेगा। चलो यार यहाँ पे डॉग को हमने स्पॉन कर दिया, आरपीजी हाथ में ले लिए, इसको फोड़ना और डॉग में बैठना भाई एक साथ। चलो यार करते हैं, यहाँ पे कुछ दिख नहीं रहा है यार, कोई जादू नहीं हो रहा। मुझे लगता है गाइस उतरने के बाद कुछ हो सकता है। चलो फिर से ट्राई करते हैं। ये हमने आरपीजी अपने हाथ में ले लिया भाई और दोनों में एक साथ बैठ भी गए भाई और फोड़ने भी लगे थे, बट यहाँ पे जादू नहीं मिला। मुझे लगता है गाइस हम आरपीजी लेने के बाद अगर उसमें भाई कोई ये जो है भाई हमारा बटन दबाते हैं ये, अरे ये तो कैसा फट रहा भाई, ये तो अजीब तरह से फट रहा है, मैं तो इसको फाड़ भी नहीं रहा। जैसे ही गाइस हम अपना जूमिंग वाला बटन दबाते हैं तो ये आरपीजी ब्लास्ट हो जाता है। तो सच में यार ये वाला मिथ हमारा कंफर्म है, बंदा मर गया यार। चलो चलते हैं अगले मिथ की ओर। हमारा अगला मिथ है, घर वाले स्विमिंग पूल में बोट स्पॉन करेंगे तो नया ग्लिच हमें देखने को मिलेगा।
और हमारे भाई स्विमिंग पूल का पानी भी चेंज हो गया। चलो भाई देखते हैं, यहाँ पे बोट को स्पॉन कर देते हैं। जैसे ही गाइस यहाँ पे हम बोट स्पॉन करते हैं उसमें बैठ जाते हैं। चलो बैठेंगे। यहाँ पे जादू तो देखने को नहीं मिला। चलो मैं सोचता हूँ गाइस इस पर यहाँ से उतर जाना, उतरते उतरते और स्विमिंग पूल से बाहर निकलना, तब इस पर बैठना है, तब जादू देखने को मिल सकता है। चलो भाई बाहर निकलते और बैठ जाते हैं। भाई ये क्या हुआ, बंदा तो भाई वॉइड में चला गया। ये वाला मिथ हमारा कंफर्म होता है। चलते हैं अगले मिथ की ओर। हमारा अगला मिथ है, अगर आप डॉग और ओडी में एक साथ बैठेंगे तो जादू देखने को मिलेगा। चलो भाई हम डॉग को स्पॉन कर लेते हैं, इसके बगल में कर लेंगे ओडी को। ओडी का चीट कोड था फाइव डबल जीरो, यहीं पे हम डॉग को स्पॉन कर लेंगे सिक्स डबल जीरो से, और दोनों में एक साथ बैठेंगे। भाई यहाँ पे जादू देखने को मिलेगा। चलो यार दोनों में बैठ गए हैं, लेकिन यहाँ जादू नहीं मिला। हमारी ओडी का डोर तो खुला है, लेकिन भाई यहाँ पे जादू नहीं देखने को मिला। मुझे लगता है जैसे ही बंदा हमारी ओडी के पास जाएगा तब मुझे लगता है ये भाई कहीं जा सकता है या कुछ हो सकता है। चलो चलते हैं भाई। जैसे ही हम गाइस अपनी ओडी के पास जाते हैं, हमारा बंदा जो है टेलीपोर्ट हो जाता है। तो ये वाला भी मिथ हमारा कंफर्म होता है। चलते हैं अगले मिथ की ओर। हमारा अगला मिथ है ज़ोंबी को अपने साथ लाना है भाई और दीवार से सटाकर बोट को स्पॉन करना और बैठ जाना। तो भाई जो हमारे मैप के अंदर जो पानी होता है वहाँ पे हम बोट को चला सकते हैं। चलो यार हमने ज़ोंबी पीछे लगा लिए थे, यहीं पर हम बोट को स्पॉन कर देते हैं और बैठ जाते हैं। ये क्या हुआ भाई, बोट तो नीचे चली गई। अब ये कहाँ पे चला गया गाइस, ये तो हमारी ज़मीन के नीचे आ गया। जो पानी होता है वहाँ पे हमारा बंदा आ गया है और ये बहुत ही अच्छी तरह से अपनी बोट को चला भी पा रहा भाई। ये वाला मिथ हमारा कंफर्म होता है। बट यार यहाँ पे कितना मज़ा आ रहा है, हम जो अपने वर्ल्ड के नीचे हैं जहाँ पे भाई इन्फिनिटी वर्ल्ड में पहुँच जाते हैं यहाँ से। तो ये मिथ कंफर्म है भाई। चलते हैं अपने अगले मिथ की ओर। हमारा अगला मिथ है, अगर आप एनपीसी को पुलिस स्टेशन में लेकर जाएंगे तो भाई छत तक जाएगा। चलो यार एनपीसी को लेकर जाते हैं, ये हमको मारने के लिए आ रहा था और ये पुलिस स्टेशन की छत तक जाता भाई, ये तो पीछे ही नहीं छोड़ रहा। चलो चलते हैं भाई ऊपर चलते हैं, देखते हैं। अबे ये तो ऊपर आ रहा। अरे यार ये क्या हुआ, ये तो ऊपर तक आ गई। चलो कोई नहीं, इसको यहीं पर निपटा देंगे भैया। चलो यार इसको यहीं पर मार देते हैं भाई, पुलिस स्टेशन के अंदर ही मारते हैं इसको। जैसे ही गाइस हम इसको मार देते हैं पुलिस हमारे पीछे लग जाती है। चलो कोई नहीं, तो ये वाला भी मिथ गाइस हमारा कंफर्म होता है। अभी ये क्या हुआ, तीन तीन पुलिस वाले मारने को आ गए। चलो कोई नहीं, हमारा गाइस अगला मिथ है स्पाइनोसोरस और ट्रेन के पीछे। अच्छा स्पाइनोसोरस जो है गाइस वो ट्रेन का पीछा करता है कार की तरह, जैसा पुलिस कार करती है वैसे ही भाई स्पाइनोसोरस जो है हमारी ट्रेन का पीछा करता है। यहाँ पे हमने भाई ट्रेन को देख रहे थे, लेकिन स्पाइनोसोरस तो यहाँ पे हमने स्पॉन कर दिया था, बट वो भाई जा नहीं रहा, ट्रेन के पीछे तो नहीं जा रहा जैसा भाई पुलिस कार इसका पीछा करती है। ये वाला मिथ तो हमारे एकदम बस्ट होता है यार, ये तो बिल्कुल भी पीछे नहीं जा रहा है यार, ये नॉर्मली ऐसे ही जा रहे हैं भाई, ये लौट के आ जाएंगे। तो ये वाला मिथ हमारा बस्ट होता है। बट यार काफ़ी अमेजिंग लग रहा है क्योंकि यार इतने सारे डायनासोर इधर उधर टहल रहे हैं भाई। ये अपडेट तो एकदम तगड़ा वाला अपडेट है भाई। तो चलते हैं गाइस हम अगले मिथ की और हमारा अगला मिथ है जो कि बहुत ही ज़्यादा खतरी मिथ रहने वाला है।
डॉग को मून ग्रेविटी लगाने के बाद एनपीसी की कार से ठोकेंगे तो डॉग भाई फ्लाइंग डॉग बन जाएगा। चलो यार हमने लगा दी है मून ग्रेविटी और डॉग को स्पॉन कर लिया। सामने एनपीसी की कार जा रही है भाई, उसमें ठोकना है और हमारा जो डॉग है वो बन जाएगा फ्लाइंग डॉग। यार कितना अमेजिंग होने वाला, क्योंकि यार हमारा डॉग जो है वो उड़ने लगेगा यार। जैसे कि यार हमारा हॉर्स जो है वो उड़ जाता है, वैसे ही सेम हमारा डॉग भी उड़ने लगेगा। यार ये तो अपडेट के बाद से काफ़ी तगड़े मिथ है। अगर आपके पास भी कोई मिथ है तो हमें बताइए यार, हम उस पर वीडियो बनाएंगे। ये सामने भाई एनपीसी की कार आ रही है, तो चलते हैं भाई, देखते हैं क्या होगा। ये बंदा जा रहा भाई और जैसे इसके करीब आते हैं, ये क्या हो रहा? अरे भाई ये तो कुछ नहीं कर पा रहा भाई। चलो फिर से ट्राई कर दें। अरे यार उड़ना यार, ये तो नहीं उड़ रहा। चलो फिर से ट्राई करेंगे। ये थोड़ी ऊंची कार थी, चलो इस पर ट्राई करते हैं भाई। ये जैसे ही गाइस हम इसके पास आते हैं और ठोकते हैं इसमें, ये थोड़ा, अरे भाई ये सही से जाए यार। अब देखते हैं भाई, और ये क्या भाई, ये सच में फ्लाइंग डॉग बन गया। तो ये वाला मिथ हमारा कंफर्म होता भाई। मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में, तब तक बने रहिए हमारे चैनल पर।